हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है Hydrocarbons. आप यह सोच रहे होंगे कि Hydrocarbons होते क्या हैं। यदि आप इस वर्ड को ध्यान से देखें तो इस वर्ड का पहला पार्ट हाइड्रो रिप्रेजेंट करता है एलिमेंट हाइड्रोजन को, वहीं दूसरा पार्ट कार्बन रिप्रेजेंट करता है कार्बन एलिमेंट को। तो इस तरह से हमें वर्ड हाइड्रोकार्बन मिलता है। Hydrocarbons ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो केवल कार्बन और हाइड्रोजन एटम से बने होते हैं। Hydrocarbons एनर्जी के बहुत अच्छे सोर्स होते हैं, इसीलिए हम इनको अपनी डे टू डे लाइफ में फ्यूल्स के तौर पर यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे व्हीकल्स में यूज़ होने वाले पेट्रोल्स, डीजल, सीएनजी और हमारे घरों में यूज़ होने वाला एलपीजी गैस। Hydrocarbons को फ्यूल्स के अलावा हम अपनी डे टू डे लाइफ में पॉलीमर्स के फॉर्म में यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे घरों में यूज़ होने वाले लो डेंसिटी पॉलीथीन्स, जिनको हम कैरी बैग के तौर पर यूज़ करते हैं। वहीं हाई डेंसिटी पॉलीथीन को हम बॉटल्स और कंटेनर्स के तौर पर यूज़ करते हैं। इसी तरह से कुछ और पॉलीमर्स हैं जैसे पॉलीप्रोपीन, जिनको हम बकेट्स वगैरह बनाने में यूज़ करते हैं, और पॉलीस्टेरीन जो कि कॉफ़ी कप्स वगैरह बनाने में यूज़ होता है। आई होप आप हमारी लाइफ में हाइड्रोकार्बन के इम्पोर्टेंस को समझ गए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हाइड्रोकार्बन के क्लासिफिकेशन से। Hydrocarbons को उनके स्ट्रक्चर के बेसिस पर हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, जिसमें पहला होता है सैचुरेटेड Hydrocarbons, दूसरे होते हैं अनसैचुरेटेड Hydrocarbons और तीसरे होते हैं एरोमेटिक Hydrocarbons. सैचुरेटेड Hydrocarbons जैसे कि Alkanes, जिनमें केवल carbon carbon single bonds present होते हैं। इसका एक एग्जाम्पल ले तो वह होता है इथेन। वहीं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का एक और टाइप होता है साइक्लोअल्केन्स। इसमें Alkanes एक रिंग फॉर्म करते हैं, जैसे कि साइक्लोहेक्सेन। अनसैचुरेटेड Hydrocarbons ऐसे Hydrocarbons होते हैं जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में पाई बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि अल्कीन, जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है। यदि हम इसका एक एग्जाम्पल देखें तो वह इथीन होता है, जिसका फॉर्मूला सी टू एच फोर होता है। वहीं अगर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है तो उस कंपाउंड को हम अल्काइंस कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम इथाइन ले सकते हैं, जिसका फॉर्मूला सी टू एच टू होता है।
वहीं एरोमेटिक Hydrocarbons एक स्पेशल टाइप के साइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं, जिनमें रिंग के अंदर अल्टरनेट डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि बेंजीन। चलिए अब हम शुरू करते हैं अपना पहला टॉपिक, जिसका नाम है nomenclature, isomerism and preparation of alkanes. इस टॉपिक में हम Alkanes क्या होते हैं इनके बारे में पढ़ेंगे, इनके आइसोमर्स और नॉमेनक्लेचर के बारे में देखेंगे और इनको कैसे प्रिपेयर करते हैं उनके कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इंट्रोडक्शन ऑफ Alkanes से। हमने अभी पढ़ा है कि Alkanes एक सैचुरेटेड ओपन चेन Hydrocarbons होते हैं, जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में केवल सिंगल बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। सिंस कार्बन कार्बन और कार्बन हाइड्रोजन के बीच बने सिग्मा बॉन्ड्स बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं, इसीलिए ये कंपाउंड्स बहुत ही कम रिएक्टिव होते हैं, जिसके कारण इनको नाम दिया जाता है पैराफिन्स का, जिसका मतलब ही होता है लेस रिएक्टिव। यदि हम Alkanes के लिए जनरल फॉर्मूला लिखें तो यह आता है C N H two N plus two, जहां पर n एक नेचुरल नंबर होता है। यदि हम n की वैल्यू वन लेते हैं तो हमें अल्केन का पहला मेंबर मिल जाता है, जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर। इसे हम मीथेन कहते हैं। वहीं अगर हम दूसरे मेंबर की बात करें तो इसके लिए हम n की वैल्यू टू लेंगे, जिससे हमें कंपाउंड का फॉर्मूला मिल जाएगा सी टू एच सिक्स। इस कंपाउंड को हम ईथेन कहते हैं। वहीं अगर हम n की वैल्यू थ्री लेते हैं तो हमें अल्केन का फॉर्मूला मिलता है सी थ्री एच एट। इस कंपाउंड को हम प्रोपेन कहते हैं। हमने Alkanes के नॉमेनक्लेचर के लिए कुछ रूल्स जीओसी वाले चैप्टर में पढ़ रखे हैं, जैसे कि कार्बन के नंबर के अकॉर्डिंग हम रूट वर्ड निकालते हैं और इनके लिए सफिक्स होता है एन। यदि हम Alkanes में कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन देखें तो वह sp3 होती है, जिसे हम कुछ इस तरह से दिखा सकते हैं। और अगर हम किन्हीं दो कार्बन हाइड्रोजन एटम्स के बीच में बॉन्ड एंगल निकालें तो यह बॉन्ड एंगल हमें 109.5 डिग्रीज मिलता है।
यदि हमें अल्केन ग्रुप्स के हायर मेंबर्स को बनाना है तो कंपाउंड में एक H को हम CH3 group से रिप्लेस कर देते हैं। जैसे कि अगर हमें मीथेन गिवन है और इसका नेक्स्ट मेंबर बताना है तो हम यहाँ पर मीथेन के एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देंगे CH3 group से, तो हमें कुछ यह कंपाउंड मिल जाएगा और यह कंपाउंड होता है इथेन, जो कि अल्केन ग्रुप का नेक्स्ट मेंबर होता है। तो हम यहाँ से कंक्लूड कर सकते हैं कि अल्केन ग्रुप के दो कंजुगेटिव मेंबर्स एक CH2 unit से डिफर करते हैं या फिर 14 एटॉमिक यूनिट मास से डिफर करते हैं। और ऐसे सीरीज जो एक CH2 unit से डिफर करते हैं उनको हम होमोलॉगस सीरीज कहते हैं। तो अल्केन भी एक होमोलॉगस सीरीज है। I hope आपको Alkanes की बेसिक इंफॉर्मेशंस मिल गई होगी और आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे।